Hello friends, welcome to our YouTube channel Asan Raah for You.
नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे साल 2021 बसंत पंचमी पर बन रहे दो बड़े महायोग और इन महायोग में सफलता प्राप्ति के लिए किए जाने वाले विशेष उपायों के बारे में, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और साथ ही फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। विद्या और ज्ञान की देवी माँ सरस्वती का जन्म दिवस और उनकी पूजा का महापर्व माघ मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि अर्थात 16 फरवरी मंगलवार को मनाया जाएगा। इस दिन से ही बसंत ऋतु की शुरुआत भी हो जाती है। ज्योतिष की माने तो वर्ष 2021 की बसंत पंचमी पूजा पाठ और उपायों की दृष्टि से बहुत ही लाभकारी होने वाली है, क्योंकि इस बार बसंत पंचमी के मौके पर दो बड़े शुभ योग बन रहे हैं। तो आइए जानते हैं ये शुभ योग क्या है, बसंत पंचमी पूजा का शुभ मुहूर्त क्या होगा और इस शुभ योग में कौन से उपाय आपको करने चाहिए जो आपको सफलता दिलाने में बेहद लाभकारी रहेंगे। बसंत पंचमी शुभ योग। इस साल बसंत पंचमी पर रेवती नक्षत्र में अमृत सिद्धि योग और रवि योग में ज्ञान की देवी माँ सरस्वती की पूजा आराधना होगी और 16 फरवरी को माँ की प्रतिमा स्थापित कर पूजा करने के बाद 17 फरवरी बुधवार को प्रतिमा का विसर्जन किया जाएगा। मान्यता अनुसार आज ही के दिन से बच्चों को अक्षर अभ्यास या उनकी विद्या आरंभ कराने की भी परंपरा है। इस बार बसंत पंचमी पर पूजा का शुभ मुहूर्त लगभग 6 घंटे का होगा। बसंत पंचमी मुहूर्त। बसंत पंचमी की तिथि होगी 16 फरवरी मंगलवार को। बसंत पंचमी सरस्वती पूजा का शुभ मुहूर्त होगा प्रातःकाल सात बजकर तीन मिनट से दोपहर बारह बजकर पैंतीस मिनट तक। पंचमी तिथि प्रारंभ होगी 16 फरवरी प्रातःकाल तीन बजकर छत्तीस मिनट पर। पंचमी तिथि समाप्त होगी 17 फरवरी प्रातःकाल पांच बजकर छियालीस मिनट पर। बसंत पंचमी पूजा विधि। बसंत पंचमी के दिन सर्वप्रथम ज्ञान की देवी माँ सरस्वती जी की पूजा पूर्वाहन से पहले करने का विधान है। माँ सरस्वती ज्ञान और शांति का प्रतीक भी मानी गई है, इसलिए उनकी पूजा के दौरान विशेषकर विद्यार्थियों को उन्हें प्रसन्न करने और शिक्षा का वरदान प्राप्त करने के लिए पूजा में सफेद और पीले रंग के फूलों व वस्त्रों का प्रयोग करते हुए विधिवत पूजा संपन्न करनी चाहिए। इसके बाद माँ सरस्वती को प्रसाद के रूप में बूंदी व चावल की खीर का प्रसाद चढ़ाना चाहिए। आइए जान लेते हैं बसंत पंचमी पर किए जाने वाले विशेष उपायों के बारे में। वर्ष 2021 में बसंत पंचमी के दिन शुभ योग में यदि आप विशेषकर छात्र वर्ग सरस्वती जी की पूजा और इन शुभ योगों में कुछ उपाय कर लेते हैं तो आपको इसके विशेष लाभ जीवन में प्राप्त हो सकते हैं। बसंत पंचमी के दिन स्नान के बाद माँ सरस्वती को सफेद चंदन का तिलक कर सफेद फूलों की माला अवश्य अर्पित करें। इस उपाय से विद्या अर्जन में आ रही समस्त बाधाओं का निवारण होता है। आज के दिन शुभ योग में अध्ययन से जुड़ी सामग्री को पूजा स्थल पर रखकर उन पर रोली से स्वास्तिक बनाएं। ये उपाय आपको जीवन में सफलता दिलाने में बहुत ही लाभकारी होगा। बसंत पंचमी के दिन पूजा के समय माँ सरस्वती की पूजा के साथ श्री गणेश जी की पूजा भी अवश्य करें, क्योंकि श्री गणेश जी बल बुद्धि के दाता हैं। सरस्वती पूजा के समय हल्दी का प्रयोग कर इस हल्दी को पूजा के बाद अपने पास रख लें।